हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त dr.Kanhaiya, Bikaner Rajasthan से, साइकेट्रिस्ट, मनोचिकित्सक एंड काउंसलर। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को NLP टेक्निक के बारे में बताऊंगा और ये NLP टेक्निक क्या होती है, इसको ये किस तरह से काम करती है और इसका हम उपयोग कैसे कर सकते हैं एंजाइटी, डिप्रेशन को और जो एंजाइटी, पैनिक जो है, फोबिया है, इन सब चीज़ों को ठीक करने में हम किस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम पॉजिटिव रहने में इसको यूज़ कर सकते हैं, इसी के ऊपर पूरा ये वीडियो है। तो दोस्तों चलिए पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि NLP होती क्या है। NLP के अंदर जो N है इसका मतलब होता है न्यूरो, L का मतलब होता है लिंग्विस्टिक और P का मतलब है प्रोग्रामिंग। न्यूरो का मतलब क्या है, हमारा ब्रेन जो है दोस्तों वो पूरा न्यूरॉन से बना हुआ है और इन न्यूरॉन्स के अंदर हमने जितना भी सीखा है हमारी लाइफ के अंदर, जितनी ही हमारी लर्निंग हो रखी है वो लर्निंग एक्सपीरियंस के फॉर्म में स्टोर्ड है। हमारा जो कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और जो अनकॉन्शियस ब्रेन है, इन तीनों के फॉर्म में हमारी जो लर्निंग है, हमारा एक्सपीरियंस इन न्यूरॉन्स के ऊपर जो स्टोर्ड है, इन न्यूरॉन्स के अंदर स्टोर्ड है। तो ये जो न्यूरॉन्स के अंदर जो एक्सपीरियंस है, ये एक्सपीरियंस हमारे बिहेवियर को किस तरह से अफेक्ट करता है। बिहेवियर मतलब जो हमारा लिंग्विस्टिक पार्ट है, लिंग्विस्टिक का मतलब है लैंग्वेज से, लैंग्वेज का मतलब कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन के अंदर हमारा जो व्यवहार होता है, जो हमारा बिहेवियर है, जो हमारी जो लैंग्वेज है वो टू टाइप्स की होती है। वो लैंग्वेज एक तो होती है हमारी वर्बल, मतलब हम क्या बोलते हैं, और दूसरा होता है हमारा non verbal communication, non verbal language. Non verbal language में क्या होता है, हमारी हैंड की मूवमेंट्स कैसी है, हमारी बॉडी पोस्चर कैसी है, हमारे फेशियल एक्सप्रेशन कैसे हैं, हम खड़े किस तरह से हैं, हम किस वे में हम लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, ये सारी जो चीज़ें वो नॉन वर्बल लैंग्वेज का पार्ट है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का पार्ट है। दोस्तों कम्युनिकेशन दो तरह का होता है, वर्बल और नॉन वर्बल। तो दोस्तों ये जो कम्युनिकेशन है, ये कम्युनिकेशन किस तरह से हमारे एक्सपीरियंस को अफेक्ट करता है, हमारे जो ब्रेन के अंदर, जो न्यूरॉन्स के अंदर जो भी चीजें स्टोर्ड हो रही है उसको अफेक्ट करता है, और जो न्यूरॉन्स के अंदर स्टोर्ड चीजें हैं वो चीजें किस तरह से हमारे कम्युनिकेशन, हमारे व्यवहार को अफेक्ट करती है। तो ये है Neuro Linguistic, मतलब जो न्यूरॉन्स के अंदर जो स्टोर्ड एक्सपीरियंस है वो कैसे हमारे लिंग्विस्टिक कम्युनिकेशन, हमारे बिहेवियर को अफेक्ट करता है, हमारी लैंग्वेज को अफेक्ट करता है, और जो हमारी लैंग्वेज है वो किस तरह से हमारे कम्युनिकेशन को अफेक्ट करती है। जो हमारा जो न्यूरोनल पैटर्न्स है, न्यूरॉन्स के अंदर जो एक्सपीरियंस स्टोर्ड है वो लैंग्वेज किस तरह से इस एक्सपीरियंस को अफेक्ट करती है, न्यूरॉन्स के पैटर्न को अफेक्ट करती है। तो इसको बोलते हैं Neuro Linguistic Programming. प्रोग्रामिंग के मतलब ये पूरा सिस्टम किस तरह से काम करता है। और टेक्निक क्यों बोला है, क्योंकि इस प्रोग्रामिंग को यूज करते हुए हम किस तरह से अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, अपने सबकॉन्शियस ब्रेन को चेंज कर सकते हैं, अपनी कॉन्शियस को चेंज कर सकते हैं, अपने बिहेवियर को बदल सकते हैं, अपने थॉट प्रोसेस को बदल सकते हैं, एंजाइटी से बाहर जा सकते हैं। किस तरह से इस टेक्निक को यूज करते हुए हम लोग इसको थेरेप्यूटिकली उपयोग कर सकते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं NLP थेरेपी या NLP टेक्निक। मतलब जो न्यूरोनल एक्सपीरियंस है उससे हमारा जो लैंग्वेज है वो किस तरह से अफेक्ट होता है, और लैंग्वेज से हमारा जो न्यूरॉन्स का एक्सपीरियंस है वो किस तरह से अफेक्ट होता है।
तो दोस्तों ये होता है NLP, Neuro Linguistic Programming. अब हम इसको एक एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं कि बेसिकली ये काम कैसे करती है, जो NLP है वो किस तरह से वर्क करती है। दोस्तों एक जब बच्चा पैदा होता है उसका दिमाग एकदम ब्लैंक होता है, उसके अंदर किसी भी चीज़ की कोई स्टोरिंग नहीं होती, कुछ भी पैटर्न्स नहीं होते। लेकिन जैसे ही वो धीरे-धीरे बड़ा होता है उसको कुछ चीज़ें सिखाई जाती है और वो कुछ चीज़ें सीखता है। जैसे वो अपने पेरेंट्स को, जैसे सुबह उठा तो वो अपने पेरेंट्स को जैसे ब्रश करते हुए देखता है, वो, आ, उसको टॉयलेट की ट्रेनिंग दी जाती है कि किस तरह से टॉयलेट करना है, किस तरह से पानी पीना है, किस तरह से खाना है, चीज़ों के क्या नाम है, ब्रश करना सिखाया जाता है। डिफरेंट डिफरेंट हैबिट्स है वो उसको सिखाई जाती है। बेसिकली ये हैबिट्स क्या सिखाई जाती है, उसको एक पर्टिकुलर सर्टेन बिहेवियर करने के लिए उसको मोटिवेट किया जाता है, उससे एक सर्टेन बिहेवियर पैसिवली करवाया जाता है। जैसे जैसे वो बिहेवियर करता जाता है उस बिहेवियर को मल्टीप्लाई करता जाता है, धीरे धीरे उस बिहेवियर से रिलेटेड जो पैटर्न्स है वो दिमाग के अंदर स्टोर्ड होते रहते हैं, न्यूरॉन्स के अंदर स्टोर्ड होते रहते हैं। अब ये जैसे जैसे न्यूरॉन्स के पैटर्न स्टोर्ड होते जा रहे हैं, धीरे धीरे क्या होता है कि इनिशियली तो बच्चे को कहना पड़ता है ब्रश करने के लिए, लेकिन एक टाइम बाद सुबह उठते ही ऑटोमेटिक उसके मन में आता है कि मैं ब्रश कर लूं। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी जो स्टोर्ड न्यूरोनल पैटर्न है अब वो बिहेवियर को गाइड करने लग गया। मतलब हम किसी के बिहेवियर को ऑब्जर्व करके उस बिहेवियर से रिलेटेड न्यूरोनल पैटर्न्स हमारे दिमाग में सेट करते हैं, उस न्यूरोनल पैटर्न के आधार पर फिर हमारा बिहेवियर होता है। हमारा जो बिहेवियर, जो हमारा साइकोलॉजिकल बिहेवियर और हमारा एक्सप्रेसिव बिहेवियर। साइकोलॉजिकल बिहेवियर तो हमारे दिमाग में थॉट्स किस तरह से प्रोड्यूस हो रहे हैं, और एक्सप्रेसिव बिहेवियर मतलब हमारी लैंग्वेज, वर्बल और नॉन वर्बल मतलब हमारी बॉडी लैंग्वेज किस तरह की है। तो ये जो बिहेवियर ये गाइडेड होता है हमारे न्यूरोनल पैटर्न से। तो दोस्तों ये जो बच्चा है वो जो धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है उसके अंदर बहुत सारी चीजें इंस्टॉल की जा रही है। बेसिकली वो इंस्टॉल किस फॉर्म में की जाती है, बिहेवियर के रूप में इंस्टॉल की जाती है। वो बिहेवियर के जो पैटर्न्स है वो न्यूरॉन्स के अंदर स्टोर होते हैं और ये स्टोर्ड न्यूरॉन्स पैटर्न है वो फ्यूचर में उसके बिहेवियर को अगेन गाइड करते रहते हैं। तो यहाँ पर जो बिहेवियर, इसको लिंग्विस्टिक एल वाला पार्ट है, न्यूरॉन्स के अंदर स्टोर्ड हुआ और स्टोर्ड पैटर्न है वो वापस कैसे यूटिलाइज हो रहा है, इसीलिए इसको बोलते हैं NLP technique, neuro linguistic programming. अब ये जो Neuro Linguistic Programming अगर हो रखी है, अब उस बच्चे को हर छोटी-छोटी हैबिट सिखाई जाती है, छोटी-छोटी चीजों को करेक्ट किया जाता है ताकि सही पैटर्न उसके दिमाग में स्टोर्ड हो। तो दोस्तों यहाँ पर हम ये बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि दिमाग के अंदर जो भी प्रोग्रामिंग होती है वो प्रोग्रामिंग हमारे बिहेवियर को गाइड करती है और जो हमारा बिहेवियर है वो उस प्रोग्रामिंग के पैटर्न के फॉर्मेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और ये जो पैटर्न बन जाता है ये अगेन फ्यूचर के अंदर हमारे बिहेवियर को वापस गाइड करेगा, हमारे बिहेवियर उसी के अकॉर्डिंग होगा। तो यहाँ पर हमारे दिमाग के अंदर जो, आ, ओवर थिंकिंग हो रही है या जो हमें अनसर्टेनिटी के जो थॉट्स आ रहे हैं, जो इनसिक्योरिटी के थॉट्स आ रहे हैं, ये थॉट्स क्यों आ रहे हैं? क्यों? क्योंकि हमारे ब्रेन के अंदर इनके पैटर्न स्टोर्ड है।
और अगर हम इन पैटर्न्स को चेंज कर लें, इन पैटर्न को चेंज कैसे करेंगे? वही पैटर्न को चेंज करने के लिए NLP को यूज करना पड़ेगा। मतलब हमें कुछ सर्टेन काइंड ऑफ बिहेवियर अपनाने पड़ेंगे जिससे ये पैटर्न चेंज हो जाए, और जैसे ही पैटर्न चेंज होगा हमारा बिहेवियर भी चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों इस दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा हैप्पी हैं, हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, बहुत सारा उन्होंने पैसा कमाया है, बहुत तगड़ा बिजनेस करते हैं। अगर वो लोग किस तरह का उनका न्यूरोनल पैटर्न है, अगर वैसा न्यूरोनल पैटर्न अगर हम बना लें तो हम भी हमारी लाइफ के अंदर हमेशा खुश रहने लग जाते हैं, हमेशा पॉजिटिव रहने लग जाते हैं, खूब सारा बिजनेस करने लग जाते हैं, बहुत अच्छी चीज़ें हमारी लाइफ के अंदर होने लग जाती है, सब कुछ अच्छा अच्छा होने लग जाता है। तो दोस्तों ये है NLP और इसका वर्किंग प्रिंसिपल कि किस तरह से ये काम करती है। दोस्तों NLP के ऊपर मैं और भी बहुत सारे वीडियोस लेके आऊंगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आप yoga और मेडिटेशन में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे नए यूट्यूब चैनल लोकेश योगी को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।